किचन में खाना बनाते वक्त अक्सर महिलाओं को डर रहता है कि खाना कहीं जल ना जाए, कच्चा ना रह जाए, वहीं डिश का स्वाद अच्छा नहीं हुआ तो। हालांकि खाना बनाना इतना भी मुश्किल काम नहीं है, लेकिन इन सभी गलतियों से बचने के लिए आप कुछ छोटे-छोटे टिप्स फॉलो कर सकते हैं। अपने इस पैकेज में हम आपको किचन के कुछ ऐसे छोटे-छोटे टिप्स बताएंगे जो आपको किचन क्वीन बनाएंगे। टिप्स नंबर वन, आलू की पैटी या टिक्की बनाने के लिए आलू को अच्छी तरह उबाल कर रेफ्रिजरेटर में ठंडा कर लें। इससे टिक्की गलेगी नहीं और अच्छी बनेगी। टिप्स नंबर टू, बाजरे या ज्वार में गर्म पानी डालकर आटा गूंथें, इससे रोटियां नरम बनेंगी। टिप्स नंबर थ्री, अदरक लहसुन को ग्राइंड करते समय उसमें थोड़ा सा तेल व नमक डाल दें और फिर स्टोर करें। इससे वो लंबे समय तक फ्रेश रहेगा। टिप्स नंबर फोर, गुलाब जामुन बनाने के लिए डो बनाते समय उसमें दूध मिलाएं, इससे गुलाब जामुन नरम बनेंगे। टिप्स नंबर फाइव, बूंदी का रायता बनाते समय उन्हें नमक और मसाला मिली हुई दही में डायरेक्ट डालें, इससे रायता टेस्टी बनेगा। टिप्स नंबर सिक्स, पूड़ियों को बेलकर तलने से पहले 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, इससे वो फ्राई करते समय ज़्यादा तेल नहीं सोखेंगी। टिप्स नंबर सेवन, मूंग दाल के चिल्ले बनाते समय उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला लें, इससे चिल्ले कुरकुरे बनेंगे। टिप्स नंबर एट, हरी चटनी को आइस क्यूब ट्रे में जमा कर स्टोर करें, इससे वो ज़्यादा दिनों तक फ्रेश रहेगी। टिप्स नंबर नाइन, ग्रेवी में अगर घी ज़्यादा हो जाए तो उसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें, इससे घी जम जाएगा और आप उसे आसानी से बाहर निकाल सकती हैं। टिप्स नंबर टेन, सब्जी बनाते समय ध्यान रखें कि सभी सामग्री को एक साथ ना डालें, बल्कि जो चीज़ें पकने में ज़्यादा समय लेती हैं उन्हें पहले थोड़ा सा पका लें और फिर दूसरी चीज़ें डालें। Tips number eleven, chilli flakes, tomato ketchup और मेयोनीज को मिक्स करें। लीजिए आपकी चिली मेयोनीज डिप तैयार है। टिप्स नंबर ट्वेल्व, रायते में हींग जीरा भून कर डालने की बजाय उसका तड़का लगाएं, इससे रायता ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। टिप्स नंबर थर्टीन, बेसन की बर्फ़ी में थोड़ी सी सूजी मिला लें, इससे बर्फ़ी दानेदार और टेस्टी बनेगी। टिप्स नंबर फोर्टीन, ग्रेवी वाली डिश बनाते समय उसमें टमाटर ज़रूर डालें, इससे सब्जी की ग्रेवी टेस्टी और स्मूथ बनेगी। टिप्स नंबर फिफ्टीन, दही जमाते समय दूध में थोड़ा सा नारियल का टुकड़ा डाल दें, इससे दही दो तीन दिन तक ताज़ा रहेगी।
टिप्स नंबर सिक्सटीन, ग्रेवी वाली दाल सब्जी में नमक ज़्यादा हो जाए तो उसमें सूखी ब्रेड का चूरा या बेसन भूनकर डाल दें। ग्रेवी भी गाढ़ी होगी और सब्जी का स्वाद भी बढ़ेगा। टिप्स नंबर सेवनटीन, मिर्च के अचार में थोड़ी सी हींग डाल दें, इससे मिर्च का अचार खराब नहीं होगा। टिप्स नंबर एटीन, पकौड़े बनाते समय उसके घोल में एक चुटकी अरारोट और थोड़ा सा गर्म तेल मिला लें, इससे पकौड़े ज़्यादा कुरकुरे और स्वादिष्ट बनेंगे। टिप्स नंबर नाइनटीन, हर्ब्स को काटते समय उस पर थोड़ा सा नमक छिड़क लें, इससे वह इधर-उधर नहीं फैलेंगे। टिप्स नंबर ट्वेंटी, बेलन को चार पाँच मिनट फ्रिज में रखने के बाद रोटियां बनाएं, इससे आटा बेलने में नहीं चिपकेगा। टिप्स नंबर ट्वेंटी वन, बारीक कटी हुई सब्जियों को पकाने से ईंधन की खपत को 50% तक कम किया जा सकता है, इसलिए सब्जियों को जितना हो सके बारीक काटें। टिप्स नंबर ट्वेंटी टू, कीवी को दो हिस्सों में काटकर चम्मच से उसका पल्प निकालें, इससे वो आसानी से निकल जाएगा। टिप्स नंबर ट्वेंटी थ्री, लच्छा पराठा बनाते समय लच्छे को कुछ समय फ्रिज में रखें और फिर सेकें, इससे एक-एक परत आराम से उतरेगी। टिप्स नंबर ट्वेंटी फोर, पास्ता उबालते समय उसमें थोड़ा सा तेल मिला दें, इससे वो आपस में चिपकेगा नहीं। टिप्स नंबर ट्वेंटी फाइव, पुदीना और धनिया की हरी चटनी तैयार करते समय एक चुटकी हल्दी पाउडर और नींबू का रस मिलाएं, इससे उसका रंग बरकरार रहेगा। तो आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।